friends, आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही चटपटा सा, बहुत ही हेल्दी सा और बहुत ही सब्जियों से भरपूर हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होगा। जब भी आपका दिल रोटी सब्जी बनाने को ना करे, आप इस नाश्ते को झटपट बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है, सभी को ये नाश्ता बहुत ही पसंद आने वाला है। चटपटा सा बनता है, साथ में हेल्दी भी बनता है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं बनाने के लिए। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया। आप मेंबर के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और जितना भी आटा ले उसमें आप दो चम्मच बेसन का यूज़ करें। बेसन से नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और साथ में हम सूजी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ मैंने दो चम्मच सूजी का लिया है। सूजी से नाश्ते में क्रिस्पीपन आता है, इसलिए मैंने दो चम्मच सूजी का लिया है। और अभी इसी के साथ इसमें हम डाल लेंगे methi. तो यहाँ मैंने methi को जो मोटे मोटे डंठल है वो तोड़ लिए हैं, जो पत्ते पत्ते वही लिए हैं और इसको अच्छे से वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद हम इसको बिल्कुल बारीक बारीक काट के डाल लेंगे। और जो आटा हमने तैयार कर रखा है सूजी का, बेसन का, उसके अंदर हम बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से काट के डाल लेंगे। आप चाहे तो हाथ के, हाथ से भी तोड़ के इसको डाल सकते हैं। तो आप इसको ज़्यादा मात्रा में नहीं डालना, methi हम थोड़ा सा कमी मात्रा में डाल लेंगे, नहीं तो ये कड़वी लगने लग जाएगी, इसलिए थोड़ा ही डालना है। आप इसकी जगह पालक भी यूज़ कर सकते हैं। पालक से भी ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप दोनों में से कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, पालक या methi. तो यहाँ मैंने methi को बिल्कुल बारीक बारीक काट के डाल लिया है और इसी के साथ हम आपके पास जो भी सब्ज़ी है वो डाल सकते हैं। मैं इसमें डालूँगी एक कच्चा आलू। तो आ, आलू को मैं इस तरह से कद्दूकस कर लूँगी। यहाँ एक ही आलू डाला है, मैंने ज़्यादा आलू इसके अंदर यूज़ नहीं किया। आलू से बहुत ही अच्छा ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार होगा। तो यहाँ इस तरह से मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। ये थोड़ा मोटे वाले से कर रही हूँ, आप बारीक वाले से भी कद्दूकस कर सकते हैं। तो आलू को मैंने इस तरह से कद्दूकस करके डाल लिया है। अगर आप बॉयल आलू है तो वो भी डाल सकते हैं, या मैंने कच्चा आलू ही डाला है। और अभी इसको डाल के इसके अंदर हम डाल लेंगे सब्जियाँ, कुछ और ऐड करेंगे। तो जो भी आपके पास सब्जियाँ डाल सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है गाजर। तो यहाँ मैंने एक गाजर को कद्दूकस कर लिया था, वो डाल लिया है। इसी के साथ हम डालेंगे इसमें टमाटर। तो ये आधा टमाटर है, बिल्कुल बारीक बारीक काट के रखा था, वो डाल लिया। इसी के साथ हम डाल लेंगे शिमला मिर्च। तो ये छोटी वाली शिमला मिर्च है, मैंने बिल्कुल बारीक काट के रखी थी, वो डाल दिया। आपके पास और भी सब्जियाँ हैं तो इसके अंदर डाल सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी, मटर आप डाल सकते हैं। और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें तिल। तिल से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, साथ में कैल्शियम की कमी पूरी होती है। और साथ में मैंने एक चम्मच डाला है चिली फ्लेक्स। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल लेंगे। और यहाँ मैंने डाला आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर की जगह आप नींबू भी डाल सकते हैं। चौथाई चम्मच मैंने डाला है हल्दी का। कलर आने के लिए बहुत ही प्यारा कलर आता है, बहुत ही टेस्टी सा स्नैक्स बनकर तैयार होता है। इसी के साथ हमने डाला है इसमें Hara dhaniya, बिल्कुल बारीक कटा हुआ। और अभी चम्मच की सहायता से एक बार सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेते तो ये हमारा हरा भरा और बहुत ही हेल्दी सा और बहुत ही चटपटा सा स्नैक्स बनकर तैयार होगा। अभी इसके अंदर हम डाल लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी, एक साथ हमें ज़्यादा पानी इसमें यूज़ नहीं करना है। हमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी का यूज़ करना है, क्योंकि जो आलू है उसके अंदर भी पानी होता है, इसलिए पहले ये गीला हो जाता है, इसलिए हमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी यूज़ करना है। और इसका हम गाढ़ा सा गोल तैयार करेंगे, बिल्कुल गाढ़ा, एकदम पतला वाला गोल तैयार नहीं करेंगे, बिल्कुल गाढ़े वाला हम गोल तैयार करेंगे। तो ये चम्मच से मैंने इसको पहले अच्छे से एक बार गिल्ला कर लिया है, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डाल लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको इस तरह से एक बार गीला कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक बार अच्छे से गीला कर लिया, अब चम्मच को पोंछ लेते हैं, हम हाथ से इसको अच्छे से मसल लेंगे। तो यहाँ मैंने हाथ से अच्छे से इसको मसलते हुए तैयार कर लिया, देख सकते हैं इस तरह का ये बैटर बनकर तैयार है, ना ही गाढ़ा है ना ही पतला है, इसी तरह का बैटर हमें तैयार करना है। तो यहाँ बैटर हमारा बनकर तैयार है। अभी पहले हाथ को हम पोंछ लेते हैं, नहीं तो इस हाथ से हमारे बनेगा नहीं। पहले हाथ को वॉश करके ना तब इसको हम गोल गोल करेंगे। तो ये हाथ को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया, इसमें अभी हम थोड़ा सा तेल लेंगे, हाथ को पहले चिकना कर लेंगे। तो दोनों हाथ को अच्छे से चिकना कर लिया। अभी हम लेंगे थोड़ा सा बैटर, जितना हम पूड़ी का, बड़ी पूड़ी का लेते हैं उतना ही हम लेंगे। इसको गोल गोल कर लेंगे, अच्छे से इसको दबा देंगे ताकि बढ़िया से फ्राई हो जाए। और बीच में से भी छेद कर लेंगे। जब इस तरह से हम बीच में से छेद करते हैं तो ये चारों तरफ से बहुत ही अच्छा सा फ्राई होता है, बीच से भी अच्छे से फ्राई हो जाता है और ऊपर नीचे से बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो इसी तरह से हमें सभी को तैयार करना है। तो यहाँ एक मैंने तैयार कर लिया, अभी दूसरा भी मैं आपको तैयार करके दिखाती हूँ। तो इसी तरह से हमें छोटी सी लोई लेनी है, जैसे पूड़ी की लोई लेते हैं उसी तरह से लोई लेकर हम इसको गोल कर लेंगे। तो गोल करके अब इसको चपटा कर लेते हैं, इसको गोल गोल के हम शेप दे लेते हैं, बीच में से हम इसमें छेद कर देंगे। तो इसी तरह से मैंने दूसरा भी तैयार कर लिया, सभी को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने पांच तैयार करके रख लिए हैं, अभी इनको पहले फ्राई करते हैं। तो यहाँ तेल को मैंने पहले ही गर्म कर दिया था और गैस को मीडियम हाई फ्लेम पे रखा हुआ है। एक एक करके मैंने सभी को डाल दिया है। तो इसके अंदर पांच ही आए, मैंने पांच इसके अंदर डाल लें और अच्छे से इनको फ्राई करेंगे नीचे साइड से। जैसे ही नीचे से फ्राई हो जाएंगे, बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो एक मिनट बाद ही मैंने इसको पलट लिया था। एक मिनट में ये अच्छे से नीचे से क्रिस्पी से फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हम पलट लेते हैं। तो इसी तरह से हम इसको पलट के दो से तीन बार पलट कर हम इसको फ्राई करेंगे। तो बहुत ही चटपटा सा, बहुत ही हरा भरा सा, बहुत ही हेल्दी सा स्नैक्स बनकर हमारा इसी तरह से तैयार है फ्रेंड्स। अभी इसको जैसे फ्राई हो जाएगा हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अब निकाल लेते हैं। तो अभी आपको एक तोड़ के दिखाता हूँ कितने क्रिस्पी सा और बहुत ही हेल्दी सा, बहुत ही टेस्टी सा हमारा स्नैक्स बनकर तैयार है। देख सकते हैं अंदर से बिल्कुल कच्चा नहीं है और बहुत ही क्रिस्पी सा, बहुत ही करारा सा स्नैक्स बनकर तैयार है फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स इंजॉय कीजिए, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।